बड़े दिनों बाद आपके हमारी हो रही है मुलाकार, जक्कु भाई हमारी खेल गए, वाटसाप अले जस्वार, क्या बाद, क्या बाद So मेद्रों, क्या हाल है, Happy New Year और Merry Christmas, बड़ा लेट है, एड़स करना बनता है So मेद्रों, जैसा कि हम लोग हमेशा कहते हैं, जब जागो तब सवेरा, वाटसाप तेरा हो या मेरा महापुरश ने कहा था, Privacy is a myth, देखिए मैं तो पहले समझे कि हुआ क्या है, हम जितने भी लोग है न, वो थोड़े से डर गए है वाटसाप की चैट पर तो क्या-क्या भीजा होता है, वहीं पर बात आजाती है, आपके समझने की, आप समझे नहीं, कुछ ही बेज दिया आप लोग की तालियों की गड़गडा हट, कॉमेंट सेक्शन में दिख जानी चाई है अर्ज किया है, लिखे जो खत तुझे, लिखे जो खत तुझे, जकु भाई ने पढ़ लिया और इलान भाई, क्या तल रहा है, मस का बाड़टी है इलान भाई ने एक ट्वेट किया, कि देखो, तुम सिंगनल यूज करो Spike आया, सिंगनल के डाउनलोड में, सिंगनल अप्लिकेशन, सेम आज वाट्साप, बट फीचर कम है उसमें बट लोग कह रहे हैं कि वो प्राइविसी फोकस्ट है मतलब जितने भी लोग इस पर वीडियो बना रहे है, उसके एक ही सो बेचार है जो लोग कह रहे हैं कि सिगनल अप्लिकेशन सेक्योर है, या टेलिग्राम सेक्योर है ऐसी बहुत सारी अप्लिकेशन हैं, जो कि आपका डेटा स्टोर करती है और शेयर करती है कुछ नएया नहीं है इसमें, वाटसाप जब भी प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट करता है, लोग इतने भावक क्यों हो जाते हैं देखिए, आप समझे ना समझे, आपका डेटा इन शॉट बिखता है बाते कर रहे थे, वो आड्स क्यों दिखते हैं, क्योंकि जो गूगल है, वो भी तो सुनता रहता है और ये प्रूवेन है, आप हमसे हमारा घुरूर मांग लेता है, हम खुशी-खुशी दे देते आपने तो हमारी प्राइवेसी चीनली अब बेसिकलिए लोग इसलिए डर गये हैं, क्योंकि 8 परवरी 2021 में उन्होंने कह दिया कि अगर अगरी नहीं करोगे न, तो आप वाटसाप यूज नहीं कर पाओगे और वाटसाप के तो हमें लत लगी भी है जकुबाई भी लाई किया, 22 मिलियन मैंने खर्चा किये प्रेम किया है, basically sentences को, कि जो end-to-end user है न, मतलब मैं बात कर रहा हूँ आप से, या मैं ग्रूप में बात कर रहा हूँ, तो नहीं है वाटसाप ने का, ये end-to-end encrypted message है, हम नहीं पढ़ सकते हैं, तुमने encryption किया, तुम उसको decrypt नहीं कर सकते हैं, जो समझे हो क्या या password decrypt हो जाता है, बली वो hash form में use करो, किसी भी form में use करो, उसी encrypted password को आप easily online internet पे decrypt कर सकते हैं और भई, वो तो WhatsApp है, और मैं तो ऐसा भी नहीं है, कि हमने देखा नहीं है, कि WhatsApp charts leak हो जाती है अब में तो सवाल ही आता है, कि अगर मैं signal पे switch करता हूं, तो क्या मेरी privacy guaranteed है? Short and sweet and simple answer, नहीं, नहीं चिछा, नहीं पर आप कहेंगा, रहे यार, यह भी leak हो गया, या गारंटी तो किसी product की नहीं मिलती है, प्राइविसी की गारंटी आपको कौन देगा अब सबके WhatsApp पे notification आया, दो option दिये, जहां पे उन्होंने कहा not now और एक में कहा accept इस लोगों ने कर लिया, मैंने अभी किया नहीं है The reason being, इतना जो backlash मिल रहा है इस privacy policy update को लेके, वो सता है कि WhatsApp इसको reframe कर दी Point यह है कि इंडिया में इतने strong privacy laws नहीं है, और obviously हम यहाँ पे privacy की वैसे respect भी नहीं करते हैं, इंडिया में तो खास कर अब थोड़ा सा पीछे चलते हैं, WhatsApp का इतिहास देख लेते हैं, साफ सुत्रा है नहीं WhatsApp में spyware inject हो गया था, Pegasus 2019 में, कुछ कर पायते हैं, नहीं कर पायते ना अब लोग signal पे इसकले भी switch कर रहे हैं, क्योंकि कहने में यह आ रहा है, जितनी privacy WhatsApp दे रहा है, उससे कहीं जादा advanced security हमें signal पे मिलेगी अब लोग हलना इसलिए मचा रहे हैं, कि हम कौन सा phone यूज करते हैं, वो देखेंगे, signal strength आप देखेंगे, यह सारे चीज़े, जब आप Play Store से कोई भी application डाउनलोड करते हैं, कोई भी application XYZ, तो Google Play Store automatically developer को यह details दिखाता है पहली जी, तो WhatsApp के end से गलती है, कि भाया, confusion आपको creating क्यों करना था, एक personal account के लिए आपने अलग conditions लगाई है, एक business account के लिए अलग condition लगाई है, और आप बात कर रहे हैं, तो WhatsApp वाले जचा जो है, जक्कु भाई हमारे, वो देख सकते हैं, कि क्या बात चल रही है, केक मंगाय जा रहा है, on the other hand, as per WhatsApp, अगर आप रमेश से एक group में, आपका एक personal account है, तो वो नहीं देख सकते, WhatsApp ने कहा है, कि हम जो private messages है, या जो आपकी private calls है, ना हम देख सकते हैं, ना Facebook देख सकते हैं, आरे जा यार, आप जा के अपना काम करो, अब आप कहीं स्टोरी नहीं कर रहे हैं, चचा, कैसे लोगों की चाट Google पर आ रहे हैं, तो आप सुनिये, we don't keep logs of who everyone is messaging or calling, we can't see your shared location, neither can we, आरे जाओ, बट जब आप एक messaging application use करते हैं, तो obviously आपको features सोड़े से जाधा चाहिए, जो कि obviously अभी signal lack कर रहा है, as compared to WhatsApp, आपकी group chats जो है, वो Google search पर आ रहे हैं, एक simple search से, तो मैं तरो definitely ये concern है, अब देखना ये है कि ये सारी applications, आप से कितनी permission और कितना data मांगती है, WhatsApp, device ID, user ID, advertising data, purchase history, location, number obviously, contact, details obviously, तो ये कुछ permissions हैं चोकि ये application use करती हैं, और सबसे जाधा use करती है Facebook Messenger, purchase history, financial information, precise location, physical address, email address, gameplay content, photos and videos, obviously, gallery का access, user ID, device ID, crash data, advertising data, health, fitness, जो भी आपने payment information की है, वो on the other hand, signal, कोई भी ऐसी permission नहीं मांगता, Telegram on the other hand, contact info, contacts और user ID लेता है, जो data जा रहा है, वो कई ना कई तो store होई रहा है, चाहे वो company वाले कितना भी बोल नहीं, नहीं ले रहे हैं, इसका लबो लब आप में तो सिर्फ इतना सा है, कि private information जो है, को आप online share ना करें, साफदान रहे हैं, सतर करें हैं, और देखते रहें potato tech, अच्की वीडियो में पस इतना है, ओप यो लाइक अगरी वीडियो पस इतना है, लाइक, comment, share and subscribe and I'll meet you guys in the next one.